हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के fifteenth chapter some natural phenomena का एक और नया टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं and that is electric discharge production of spark. Previous session में हमने बात करी थी इलेक्ट्रोस्कोप टॉपिक के ऊपर। हमने सीखा था कि इलेक्ट्रोस्कोप क्या होता है, कैसे उसे बनाया जाता है, किस पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है, प्लस उसकी फंक्शनिंग क्या है, यानी कि वो कैसे काम करता है। ये पूरी कहानी थी इलेक्ट्रोस्कोप की जो कि हमने प्रीवियस सेशन में कंप्लीट करी है और आज के इस सेशन में हम बात करेंगे न्यू टॉपिक के ऊपर, electric discharge टॉपिक के ऊपर। सो आई होप इस सेशन का जो टारगेट है वो सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा। तो एक काम करते हैं, जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम बात करेंगे electric discharge टॉपिक के ऊपर। सीखेंगे कि भाई स्पार्क का प्रोडक्शन कैसे होता है। अब इससे पहले कि हम आज के सेशन के मेन टॉपिक को पढ़ें, electric discharge को पढ़ें, मैं ये चाहती हूँ कि प्रीवियस सेशन में जो हमने इलेक्ट्रोस्कोप के बारे में कहानी पढ़ी है, उस कहानी का जो एक कंक्लूजन है वो हम पाँच मिनट के अंदर रिवाइज कर लें। तो देखो, हमारे पास ना दो तरह के ऑब्जेक्ट्स होते हैं, एक वो ऑब्जेक्ट्स जिनके ऊपर चार्जेस होते हैं और दूसरे वो वाले ऑब्जेक्ट्स जिनके ऊपर चार्जेस नहीं होते हैं। तो जिनके ऊपर चार्जेस हैं उनको हम बोल सकते हैं चार्ज्ड ऑब्जेक्ट्स, और जिनके ऊपर चार्जेस नहीं हैं उनको हम बोल सकते हैं क्या, अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट्स। क्लियर है? लेकिन एक ऑब्जेक्ट के ऊपर चार्ज है या नहीं ये हमें कैसे पता चलेगा? देखने पे तो पता चलता नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं बोल रही हूँ कि मेरे पास ये एक पेन है और फिलहाल इसके ऊपर कोई भी चार्ज नहीं है, यानी कि ये पेन कैसा है, अनचार्ज्ड पेन है, अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट है। अब मैं क्या कर रही हूँ, इस प्लास्टिक के पेन को मैं तेज़ी के साथ अपने ड्राई हेयर के ऊपर रब कर रही हूँ। तो ऑब्वियस सी बात है, रबिंग से क्या होगा, फ्रिक्शन प्रोड्यूस होगा, और इस फ्रिक्शन से क्या होने वाला है, बालों के ऊपर और पेन के ऊपर, दोनों के ही ऊपर charges, to be more specific opposite charges develop होने वाले हैं। अब मैंने आपसे बोला कि देखो, अब ये जो मेरे पास पेन है ना, इसके ऊपर क्या है, नेगेटिव चार्ज है। तो क्या आपको देखने से समझ में आएगा कि मैम जब आपने पहले बोला था कि इसके ऊपर चार्ज नहीं है तो भी ये पेन ऐसा ही दिख रहा था, अब जब आप बोल रहे हो कि इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है तो भी ये पेन ऐसा का ऐसा ही दिख रहा है, सेम दिख रहा है, कोई डिफरेंस तो आया नहीं है। ऐसा तो नहीं कि इसका कोई कलर चेंज हो गया हो या इसका शेप या साइज चेंज हो गया हो, कुछ चेंज हुआ ही नहीं है। तो हमें कैसे समझ में आएगा कि इस पेन के ऊपर अब चार्ज हो चुका है, आ चुका है, इसका मतलब कि अब ये जो पेन है वो क्या हो चुका है, एक चार्ज्ड ऑब्जेक्ट बन चुका है। तो सीधी सी बात है, देखने पर तो हमें कभी भी समझ में नहीं आने वाला है कि एक ऑब्जेक्ट के ऊपर चार्ज है या नहीं है। तो फिर हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रोस्कोप का यूज़ करते हैं। तो इलेक्ट्रोस्कोप क्या है, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि ये डिटेक्ट करता है कि गिवन ऑब्जेक्ट में चार्ज है या नहीं है। जो उसका पूरा सेटअप था ऑलरेडी वो मैं आपको प्रीवियस सेशन में समझा चुकी हूँ, ठीक है। मेन आप बोल सकते हो कि मुद्दा क्या होता है, ये पता करना कि ऑब्जेक्ट के ऊपर चार्ज है या नहीं। तो वो हम कैसे पता करते हैं, तो गिवन ऑब्जेक्ट को इलेक्ट्रोस्कोप का जो मेटल टॉप होता है उससे हम टच करवाते हैं। टच करवाने पर हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रोस्कोप के अंदर एल्यूमिनियम फॉइल की जो लीव्स हैं, अब देखो ऐसा है कि इलेक्ट्रोस्कोप के अंदर ज़रूरी नहीं है कि आप एल्यूमिनियम फॉइल की ही लीव्स रखो, आप किसी भी दूसरे मेटल की लीव्स रख सकते हो, गोल्ड की, गोल्ड मेटल की भी लीव्स रखी जा सकती हैं, ठीक है। लेकिन क्योंकि हमने अपने लेवल पर जुगाड़ से इलेक्ट्रोस्कोप बनाया था, इसके लिए हमने क्या करा था, एल्यूमिनियम फॉइल की ही हमने लीव्स यूज़ करी थी कहाँ, इलेक्ट्रोस्कोप में। तो आपने करा क्या कि गिवन ऑब्जेक्ट को इलेक्ट्रोस्कोप का जो मेटल टॉप है उससे टच करवाया। टच करवाने के बाद में आपने उसकी लीव्स को देखा, अगर लीव्स क्या कर रही हैं, दूर दूर जा रही हैं, ठीक है, सेपरेट हो रही हैं, डाइवर्ज हो रही हैं, तो समझ लीजिए कि जो भी आप ऑब्जेक्ट को टच करवा रहे हो इलेक्ट्रोस्कोप के मेटल टॉप से, उस ऑब्जेक्ट के ऊपर क्या है, चार्ज है। अब पॉजिटिव हो नेगेटिव हो इससे कोई मतलब नहीं होता। सीधी सी बात है, हमारे ऑब्जेक्ट में, गिवन ऑब्जेक्ट में जो भी चार्ज था ना, वो चार्ज क्या हुआ है, उस इलेक्ट्रोस्कोप के मेटल कंडक्टर के थ्रू कहाँ कंडक्ट हो चुका है, लीव्स तक कंडक्ट हो चुका है, एल्यूमिनियम की लीव्स तक चार्ज पहुंच चुका है। जो भी चार्ज आपके गिवन ऑब्जेक्ट में था वही चार्ज कहाँ पहुंचा है, इलेक्ट्रोस्कोप की एल्यूमिनियम लीव्स तक पहुंच गया है। अगर पॉजिटिव चार्ज है ऑब्जेक्ट के पास में तो लीव्स के ऊपर भी पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो जाएगा, नेगेटिव चार्ज है तो लीव्स के ऊपर क्या हो जाएगा, नेगेटिव चार्जेस डेवलप हो जाएंगे। तो होगा क्या, दोनों ही पत्तियों के ऊपर सेम चार्जेस डेवलप होते हैं, इधर पॉजिटिव और नेगेटिव। तो दोनों ही पत्तियां क्या करने लगती हैं, एक दूसरे से नफरत करने लगती हैं और दोनों ही पत्तियां डाइवर्ज हो जाती हैं। आई बात समझ में? तो जहां लीव्स डाइवर्ज हुई इलेक्ट्रोस्कोप की, वहां समझ लीजिए कि जो भी आपने यू नो ऑब्जेक्ट यूज किया है उस ऑब्जेक्ट में चार्ज है। कोई भी चार्ज हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, बस होगा इतना जो है ना आप बोल सकते हो कि आपको अश्योरिटी मिल जाती है कि हाँ भाई ऑब्जेक्ट के ऊपर चार्ज है, वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल नहीं है, वो अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट नहीं है। आई बात समझ में? तो मुझे लगता है कि पाँच मिनट के अंदर हमने इलेक्ट्रोस्कोप टॉपिक को जो हमने अपने प्रीवियस सेशन में पढ़ा था वो हमने रिवाइज कर लिया, यानी कि उसके जो की पॉइंट्स हैं, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनको हमने डिस्कस कर लिया। ठीक है, चलिए अब हम आ जाते हैं आज के इस टॉपिक पर कि भाई electric discharge क्या होता है। अब ऐसा है कि प्रीवियस चैप्टर में हमने आ, देखा था कि कौन से ऐसे लिक्विड्स हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी का जो आप बोल सकते हो कि जो कंडक्शन है वो कौन करवाते हैं, है ना। अभी तक तो मतलब प्रीवियस चैप्टर के पहले तक हमें ये लगता था कि बस मेटल्स ही होते हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाते हैं, यानी कि सिर्फ मेटल्स ही होते हैं जो इलेक्ट्रिक करंट को अपने थ्रू पास होने देते हैं। लेकिन इसके बाद में जब हमने प्रीवियस चैप्टर पढ़ा था chemical effects of electric current, उस चैप्टर को पढ़ने के बाद में हमें ये ज्ञान मिला कि भाई ऐसा नहीं है, कुछ लिक्विड्स भी ऐसे होते हैं जो कि इलेक्ट्रिक करंट का कंडक्शन करवाते हैं, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स बोलते हैं। आई बात समझ में? तो देखा जाए तो अगर कोई सॉलिड हो या फिर वो चाहे कोई लिक्विड हो जो कि क्या कर रहा है, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा रहा है, तो बेसिकली इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन होता कैसे पॉसिबल है? जब वो सॉलिड या या वो लिक्विड क्या करे, चार्जेस को अपने थ्रू फ्लो होने दे। मेटल्स में कंडक्शन अलग होता है इलेक्ट्रिसिटी का, क्यों? क्योंकि मेटल्स में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो फ्लो करते हैं। इलेक्ट्रॉन्स फ्लो कर रहे हैं, इसका मतलब क्या कि नेगेटिव चार्ज फ्लो कर रहा है। सिमिलरली लिक्विड्स में इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो अलग होता है, क्यों? क्योंकि लिक्विड्स में आयंस फ्लो करते हैं, और अगर आयंस फ्लो कर रहे हैं तो भाई आयंस के ऊपर तो खुद ही क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज होता है। आयंस फ्लो कर रहे हैं, इसका मतलब क्या कि चार्जेस फ्लो कर रहे हैं, और जहां चार्जेस फ्लो हुए वहां समझ लीजिए इलेक्ट्रिक करंट भी फ्लो होगा। तो मेटल्स में अलग होता है इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो और लिक्विड्स में अलग होता है। मेटल्स में इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो होता है और लिक्विड्स में आयंस का फ्लो होता है। लेकिन एक सिमिलैरिटी क्या है, चार्जेस का फ्लो हो रहा है लिक्विड्स में भी और आप बोल सकते हो कि मेटल्स में भी या सॉलिड्स में भी। तो कुल मिलाकर के अगर हमारे पास एक कंडक्टर है तो वो कंडक्टर कंडक्टर क्यों कहला रहा है? क्योंकि उसके थ्रू इलेक्ट्रिक करंट पास हो रहा है। इलेक्ट्रिक करंट पास क्यों हो रहा है? क्योंकि वो कंडक्टर अपने थ्रू चार्जेस का जो फ्लो है उसको अलाउ कर रहा है। वो कंडक्टर अपने थ्रू चार्जेस का जो फ्लो है ना उसको वो होने दे रहा है, चार्जेस को वो फ्लो होने दे रहा है। जब हम बात करते हैं हमारी एयर की, हमारे सराउंडिंग एयर की, तो जो एयर है ना वो क्या है, इलेक्ट्रिसिटी का अच्छा कंडक्टर नहीं है। हमारी जो सराउंडिंग एयर है वो एक नॉन कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, यानी कि हमारी जो सराउंडिंग एयर है ना वो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन नहीं करवाती है। So normally air does not conduct electric charges या इलेक्ट्रिक करंट। अगर हम बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर नहीं है एयर, इसका मतलब क्या कि एयर में इलेक्ट्रिक चार्जेस फ्लो नहीं होते हैं। If however the amount of electric charges on the two oppositely charged surfaces is very large, then the air between them conducts electricity. अब हुआ क्या कि आपके पास दो ऑब्जेक्ट्स थे, सपोज ये दोनों क्या हैं, ऑब्जेक्ट्स हैं। अब इस ऑब्जेक्ट के इस साइड में, इस ऑब्जेक्ट के इस साइड में बहुत सारे, इस सरफेस पे क्या है, बहुत सारे क्या है, पॉजिटिव चार्जेस हैं, भर भर के पॉजिटिव चार्जेस हैं।
वहीं जो दूसरा ऑब्जेक्ट है उसके इस वाले सरफेस पे क्या है, भर भर के नेगेटिव चार्ज है। आई बात समझ में? तो हुआ क्या, हमने दो ऑब्जेक्ट्स लिए थे, दोनों ही ऑब्जेक्ट्स के ऊपर क्या है, चार्जेस हैं। इस ऑब्जेक्ट में जो ये वाला सरफेस है, इस सरफेस पे बहुत सारे पॉजिटिव चार्जेस हैं, हद अमाउंट में पॉजिटिव चार्जेस हैं। वहीं हमारे पास जो ये वाला ऑब्जेक्ट है, इसके ये वाले सरफेस पे बहुत सारे नेगेटिव चार्जेस हैं। तो यहाँ पे हुआ क्या, इनके दोनों ही ऑब्जेक्ट्स के बीच में क्या है, एयर है। इन दोनों ही ऑब्जेक्ट्स के बीच में क्या है, एयर है। कहने को तो एयर क्या है, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर नहीं है। इलेक्ट्रिक चार्जेस का जो फ्लो है वो एयर अलाउ नहीं करती है अपने थ्रू। लेकिन हुआ क्या, जिन दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में, जिन, जिन दो सरफेसेस के बीच में एयर है, उन दोनों ही सरफेसेस पर आप बोल सकते हो कि लार्ज अमाउंट में, ह्यूज अमाउंट में क्या है, इलेक्ट्रिक चार्जेस हैं। वो भी कैसे हैं, ऑपोजिट हैं, इधर पे पॉजिटिव है और इधर पे नेगेटिव है। जिसके कारण क्या होगा कि अब ये जो एयर है, भाई हमारे पास दो ऑब्जेक्ट्स के दो सरफेसेस थे और दोनों ही सरफेसेस पे ऑपोजिट चार्ज थे, वो भी बहुत सारे, बहुत ज़्यादा ह्यूज अमाउंट में। तो इन दोनों ही सरफेसेस के बीच में अब जो एयर होगी वो एयर क्या करेगी, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाएगी in the form of spark. Spark के फॉर्म में। अ स्पार्क बेसिकली एक स्पार्क है क्या, तो फ्लैश ऑफ लाइट है which is seen for a very short time, है ना। जैसे कि आप बोल सकते हो कि एक चमक उठी है, है ना। स्पार्क मतलब क्या, चमक। तो आपको एक चमक जो है ना दिखी थी, तो वो चमक क्या है, आपको एक स्पार्क दिखी थी। स्पार्क क्या है, एक आप बोल सकते हो कि लाइट की ही एक फ्लैश होती है जो कि बहुत ही कम समय के लिए, शॉर्ट टाइम के लिए आपको दिखाई देती है। तो फ्लैश ऐसा नहीं है कि बस लाइट जो है वो चमकती जा रही, चमकती जा रही, चमकती जा रही, नहीं। लाइट की जो चमक है वो आपको बहुत ही कम टाइम के लिए, लाइट की जो फ्लैश है वो आपको बहुत ही कम टाइम के लिए दिखाई देती है। और ऐसी ही कम टाइम के लिए दिखाई देने वाली लाइट की फ्लैश को हम क्या बोलते हैं, स्पार्क बोलते हैं। तो हुआ क्या कि इनिशियली हमारी जो एयर है वो कैसी है, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर नहीं है। लेकिन जब हमारे पास दो ऑब्जेक्ट्स हैं जिनके दोनों सरफेसेस के ऊपर क्या है, बहुत ज़्यादा ऑपोजिट चार्जेस हैं, तो इन दोनों ही सरफेसेस के बीच में जो एयर होगी, अब ये एयर क्या करेगी, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाएगी। वो भी कैसे, तो स्पार्क के फॉर्म में। होता क्या है, द इलेक्ट्रिक एनर्जी. अच्छा देखो ऐसा है कि हमारी जो एयर है, हम सबको पता है, हमने ऑलरेडी प्रीवियस चैप्टर्स में पढ़ा है कि एयर क्या है, it is a mixture of gases. Air में बहुत सारी गैसेस बनी होती हैं और गैसेस के पास क्या होते हैं, उनके मॉलिक्यूल्स होते हैं। मॉलिक्यूल्स किसके बने होते हैं, एटम्स के बने होते हैं। तो एटम्स में भी क्या होते हैं, बेसिकली इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, प्रोटॉन्स होते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, एयर जो कि एक मिक्सचर है डिफरेंट गैसेस का, उन गैसेस में भी क्या होते हैं, एटम्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और प्रोटॉन्स होते हैं। तो अगर एयर इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा रही है तो इसमें कोई हैरानी वाली बात नहीं है कि आखिर एयर में ऐसा क्या आ गया कि वो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाने लगी। वैसे नहीं करवाती है, लेकिन जब एयर फंसी हुई हो दो ऐसे सरफेसेस के बीच में जिसमें कि बहुत ज़्यादा क्या है, ऑपोजिट चार्जेस हैं, तो ऐसी फंसी हुई एयर में इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन हो जाता है। क्यों? क्योंकि एयर खुद किससे बनी है, मिक्सचर ऑफ गैसेस से बनी है, मतलब गैसेस के मिक्सचर से बनी है। तो गैसेस क्या है, उनके पास मॉलिक्यूल्स होंगे, एटम्स होंगे, एटम्स के पास इलेक्ट्रॉन्स होंगे, प्रोटॉन्स होंगे, तो आसानी से एयर क्या कर जाएगी, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा जाएगी। अब होता क्या है कि अब एयर के थ्रू, जैसे कि ये एयर है, तो ये एयर क्या करने लगी है भाई, ये एयर हम बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाने लगी है। हम सबको पता है जब भी इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो एक हीट प्रोड्यूस होती है। अब इलेक्ट्रिक करंट सॉलिड के थ्रू फ्लो हो रहा है, लिक्विड के थ्रू फ्लो हो रहा है या एयर के थ्रू थ्रू फ्लो हो रहा है, इससे कोई मतलब नहीं है। हम सबको पता है कि इलेक्ट्रिक करंट का क्या होता है, एक हीटिंग इफेक्ट होता है। तो जिस समय एयर क्या कर रही है, इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो करवा रही है, उस समय एक हीट प्रोड्यूस हो जाएगी। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रिक करंट खुद क्या है, एक इलेक्ट्रिक एनर्जी ही है और ये एनर्जी काफ़ी ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे क्या लिखा गया है कि एक्चुअली द इलेक्ट्रिक एनर्जी, जो इलेक्ट्रिक एनर्जी है वो क्या करेगी, एयर को जो है ना हीट कर देगी हाई टेम्परेचर पे। भाई एयर के थ्रू क्या हो रहा है, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है। इलेक्ट्रिक करंट क्या है, इलेक्ट्रिक एनर्जी ही है, और ये इलेक्ट्रिक एनर्जी कैसी है, बहुत ही ज़्यादा है। तो ये बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिक एनर्जी क्या करने वाली है, एयर को हाई टेम्परेचर पे गर्म कर देगी, जिसके कारण जो एयर है वो क्या करने लगती है, ग्लो करने लगती है। और यही एयर का जो ग्लो है वो हमें स्पार्क या फ्लैश की तरह दिखाई देता है, एक चमक की तरह दिखाई देता है। चमक क्यों उठी है? इसलिए उठी है क्योंकि एयर में आप बोल सकते हो कि एयर ग्लो करी है। एयर ग्लो क्यों कर रही है? क्योंकि उसमें इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन हो रहा था। यूजुअली एयर इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन नहीं करवाती, लेकिन जब ऐसे मामलों में एयर फंस जाती है बीच में, तो फिर एयर क्या करती है, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाती है। जब वो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाती है तो इलेक्ट्रिक एनर्जी काफ़ी ज़्यादा होती है और ये हाई इलेक्ट्रिक एनर्जी क्या कर देगी, एयर को गर्म कर देगी हाई टेम्परेचर पे, जिसके कारण एयर ग्लो करेगी और एयर का जो ग्लो है वो हमें स्पार्क या फ्लैश के समान दिखाई देता है। आई बात समझ? Thus, if the amount of opposite electric charges on the two surfaces is very large, the insulation of the air between them breaks and it allows electric charges to pass through it. तो जब हम बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रिक चार्जेस का, अपोजिट इलेक्ट्रिक चार्जेस का जो अमाउंट है दो सरफेसेस पे, है ना, दो सरफेसेस पे electric charges, opposite electric charges का जो अमाउंट है जब वो बहुत ज़्यादा हो जाता है तो उनके बीच का जो एयर इंसुलेशन है वो टूट जाता है, यानी कि अब जो एयर होगी उनके बीच में वो क्या करने लगेगी, इलेक्ट्रिक चार्जेस को अपने थ्रू फ्लो करने लगेगी, मतलब उनका जो फ्लो है वो अलाउ कर देगी। The passage of electric current in air due to the movement of electric charges is called electric discharge. Basically हुआ क्या, अगर मैं बोल रही हूँ कि भाई दो सरफेसेस के बीच में, दो सरफेसेस के ऊपर बहुत ज़्यादा अमाउंट में अपोजिट इलेक्ट्रिक चार्जेस हैं और उनके बीच में हम बोल रहे हैं कि एयर फंसी हुई है, तो एयर क्या करेगी, एक हद के बाद में अपना इंसुलेशन पीछे छोड़ेगी और फिर अपने थ्रू इलेक्ट्रिसिटी को पास होने देगी। इलेक्ट्रिसिटी को पास होने का मतलब क्या है कि अब उस एयर के थ्रू जो इलेक्ट्रिक चार्जेस है वो क्या करने लगे हैं, फ्लो करने लगे हैं। तो पहले तो इंसुलेशन, आप बोल सकते हो कि जो पहले एयर है, जो पहले एयर थी वो अपने आप को बहुत कंट्रोल कर रही थी कि भाई चाहे जो हो जाए, चाहे जो हो जाए, मैं जो है इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन नहीं करवा पाऊंगी, नहीं करवाऊंगी, चार्जेस को फ्लो नहीं होने दूंगी अपने थ्रू। लेकिन हुआ क्या, जिन सर्फ जिन दो सरफेसेस के बीच में वो एयर थी उन सरफेसेस पे बहुत ज़्यादा ही अमाउंट में ऑपोजिट चार्जेस थे, जिसके कारण अल्टीमेटली एयर को अपना इंसुलेशन तोड़ना पड़ा और एयर के थ्रू अब क्या होंगे, इलेक्ट्रिक चार्जेस फ्लो होने लगेंगे। अब अगर इलेक्ट्रिक चार्जेस फ्लो हो रहे हैं एयर के थ्रू, इसका मतलब क्या कि एयर में इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है। इलेक्ट्रिक करंट क्या है बेसिकली, एक टाइप की इलेक्ट्रिक एनर्जी ही तो है, और ये इलेक्ट्रिक एनर्जी बहुत ही ज़्यादा होती है और ज़्यादा इलेक्ट्रिक एनर्जी के कारण जो एयर है वो हाई टेम्परेचर पे गर्म हो जाती है और जहां एयर गर्म हुई वहां पे वो ग्लो करने लगी और जहां एयर ने ग्लो करा वहां पे हमें उसकी चमक या उसकी फ्लैश दिखाई देती है। अब बेसिकली ये electric discharge है क्या? The passage of electric current in air due to the movement of electric charges is called electric discharge. जब एयर में इलेक्ट्रिक करंट का you know passage हो रहा हो, किसके कारण? मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रिक चार्जेस के कारण, तो उसे हम क्या बोलते हैं, electric discharge बोलते हैं। आई बात समझ? ड्यूरिंग electric discharge यानी कि जब एयर में करंट फ्लो हो रहा होता है तब द पॉजिटिव और नेगेटिव इलेक्ट्रिक चार्जेस क्या करते हैं, एक दूसरे को कैंसिल आउट करते हैं, जिसके कारण आप बोल सकते हो कि इलेक्ट्रिक स्पार्क तो प्रोड्यूस होती ही है, प्लस हम बोल रहे हैं कि एक क्रैकलिंग साउंड भी प्रोड्यूस होता है। तो याद रखिएगा, बस आपको इतना समझना है कि एयर इनिशियली अच्छा कंडक्टर नहीं है इलेक्ट्रिसिटी का, लेकिन जब वो दो ऐसे सरफेसेस के बीच में फंस जाती हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा ही ऑपोजिट चार्जेस हो, ह्यूज अमाउंट में ऑपोजिट चार्जेस हो सरफेसेस पे, जिसके कारण अब वो जो एयर है वो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाएगी। वो अपने थ्रू इलेक्ट्रिक चार्जेस को पास होने देगी, यानी कि इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होने लगेगा। और जब इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होगा तो एयर गर्म हो जाएगी हाई टेम्परेचर पे, और जहाँ एयर गर्म हुई वो करने लगी ग्लो, और इसी ग्लो को हम क्या बोलते हैं, स्पार्क बोलते हैं या लाइट का you know flash बोलते हैं for a very short time. अच्छा, फिर इसके बारे में आगे बढ़ते हैं। In nature, electric discharge within a cloud during thunderstorm produces huge electric sparks known as lightning along with a loud sound under called thunder. अब आप बोलोगे कि मैम ये electric discharge हम पढ़ ही क्यों रहे हैं, लाइटनिंग पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है? तो लाइटनिंग पढ़ने के लिए आपको electric discharge पढ़ना ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि जब थंडरस्टॉर्म आता है ना, तो क्या होता है, क्लाउड में, बादलों में electric discharge होते हैं, जिसके कारण इन electric discharge के कारण ही ह्यूज इलेक्ट्रिक स्पार्क प्रोड्यूस होते हैं। कहाँ? बादलों में। और इन्हीं इलेक्ट्रिक स्पार्क को हम क्या बोलते हैं, लाइटनिंग बोलते हैं, along with a loud sound, जिसको कि हम थंडर बोलते हैं। And the electric discharge between the thunder cloud and the earth also produces lightning followed by thunder. और ये जो electric discharge है ये कहाँ होता है, बादलों में तो होता ही है, साथ ही साथ थंडर क्लाउड और अर्थ के बीच में भी होता है, जिसके कारण लाइटनिंग होती है और थंडर बेसिकली हमें सुनाई देता है। तो एग्जैक्टली लाइटनिंग में क्या होता है ये तो मैं आपको अगले सेशन में ही बताऊंगी। तो इस सेशन के लिए बस इतना ही। मुझे आपको इस सेशन में बस इतना बताना था कि electric discharge क्या होता है, और बेसिकली आप बोल सकते हो कि जो हमें जो फ्लैश है, जो स्पार्क है, वो कैसे प्रोड्यूस होती है लाइट की। ठीक है, तो अब हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में। तब तक आप क्या करेंगे, ऑफिशियल वेबसाइट विजिट कर लीजिएगा। जैसे ही आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com विजिट करेंगे, आपके सामने आएगा ये वाला पेज जहाँ पे लिखा रहेगा India's number one hundred percent free online education platform, जहाँ पे आपके पास क्लास ट्वेल्थ से लेकर के किंडरगार्टन तक के सभी कोर्सेज हैं अवेलेबल। class 8 देखने के लिए आप क्या करोगे, class 8 पे जाओगे, पहुंच गए class 8 पे, फिर जाना class 8 science पे। जैसे ही आप class 8 science पे जाओगे, इस पे क्लिक करना, टैप करना, तो आपके सामने खुल जाएगा ये वाला पेज जहाँ पे लिखा रहेगा class 8 science NCERT by Vibhuti Khare. अब अभी तक हमने जितने भी चैप्टर्स कर लिए हैं class 8 science में या जितने भी हम कर रहे हैं, सभी चैप्टर्स के सभी लेक्चर्स यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल आपको फर्स्ट चैप्टर ही देखना है क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट, इसके टोटल 14 लेक्चर्स हैं। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो इस चैप्टर का जो फर्स्ट सेशन होगा, लेक्चर होगा, इंट्रोडक्शन वाला, वो आपके सामने खुल जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप सभी चैप्टर्स के सभी लेक्चर्स यहाँ पे देख सकते हो। फायदा क्या होता है ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट करने का कि यूट्यूब पे आपकी जो कंप्लेंट होती है कि मैम आपके सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट नहीं मिलती है, मिलती भी है तो जो सीक्वेंस है वीडियोस का वो इतना ऊपर नीचे होता है कि हमें समझ में नहीं आता कि कौन से लेक्चर के बाद में कौन सा देखना है। तो जब आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करते हो तो एज सच यहाँ पे कोई भी कंफ्यूजन नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के सभी लेक्चर्स एकदम प्रॉपरली सीक्वेंस में अरेंज मिल जाते हैं। प्लस यहाँ पे सभी टॉपिक्स के होते हैं नोट्स भी available. So do visit our official website magnetbrains.com. Till then, keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.